हेलो दोस्तों, the GS time YouTube channel में आपका स्वागत है। अगर आपको GK Quiz से डर नहीं लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपके लिए हिस्ट्री टॉपिक से 20 क्वेश्चन लाए हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट हैं, हर बार परीक्षा में आए हुए हैं। इस वीडियो में हम आपसे 20 क्वेश्चन पूछेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर को सोचने के लिए हम आपको 5 सेकंड का मौका देंगे, उसके बाद हम आपको उसका उत्तर बताएंगे और एक्सप्लेन करेंगे। इस वीडियो में अगर आप शुरू से लास्ट तक बने रहेंगे तो आपको कम से कम 50-60 जनरल नॉलेज की बातें मिलेंगी जो हमेशा परीक्षा में आती रहती हैं। और इस वीडियो के लास्ट में हम आपसे एक अलग से भी क्वेश्चन पूछेंगे जिसका उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर से जरूर बताना होगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, बादशाह निर्माता के रूप में किसे जाना जाता है? तो बादशाह निर्माता के रूप में सैयद बंधुओं को जाना जाता है। सैयद बंधुओं में दो भाई थे, सैयद अहमद बरा खान और सैयद अब्दुल्लाह। ये दोनों भाई मुगल साम्राज्य में बहुत ही शक्तिशाली सेनानायक थे। इनका प्रभाव राज्य में बहुत ही अधिक था। इन्हीं के प्रभाव के कारण वो किसी को भी बादशाह बनाने की क्षमता रखते थे। इसलिए ऑप्शन डी सही है, सैयद बंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला प्रथम मुगल बादशाह कौन था? तो अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला प्रथम मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था। इसलिए ऑप्शन ए सही है, शाह आलम द्वितीय। वह अंग्रेजों के समय में मात्र एक कठपुतली बनकर रह गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने ग्रामीण जाटों को एक सैनिक शक्ति के रूप में संगठित किया? तो चुरामन नाम के एक राजा जो ग्रामीण जाटों को एक सैनिक के रूप में संगठित किए, वह भज्जा सिंह के पुत्र और राजा राम के छोटे भाई थे। राजा राम वही थे जिन्होंने अकबर के मकबरे में से अकबर की हड्डियों को निकाल लिया था और उसको जला दिया था। दोस्तों, हमारी वीडियो आपको कैसी लग रही है? अगर आपको थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो क्या कर रहे हैं, सब्सक्राइब भी कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने 1733 ईस्वी में बिहार की सूबेदारी बंगाल के नवाब शुजाउद्दीन को प्रदान की थी? मोहम्मद शाह, जिसे रंगीला बादशाह कहा जाता है, उसने बिहार की सूबेदारी बंगाल के नवाब शुजाउद्दीन को प्रदान की थी। इसलिए ऑप्शन सी सही है, मोहम्मद शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के किस नवाब ने यूरोपीय लोगों की तुलना मक्खियों के छत्ते से की है? अलीवर्दी खान ने कहा था कि यूरोपीय लोग मधुमक्खी के छत्ते के समान हैं, अगर उनको वैसे ही छोड़ देंगे तो वो आपको शहद देंगे, अगर आप उनको छेड़ेंगे तो वो आपको काट काट करके खा जाएंगे। इसलिए ऑप्शन ए सही है, अलीवर्दी खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां का उत्तराधिकारी कौन हुआ?
तो बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां का उत्तराधिकारी सिराजुद्दौला हुआ, इसलिए ऑप्शन ए सही है, सिराजुद्दौला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड क्लाइव को गधा या सियार की संज्ञा किसने दी थी? तो लॉर्ड क्लाइव को गधा या सियार की संज्ञा मीर जाफर ने दी थी, इसलिए ऑप्शन बी सही है, मीर जाफर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने फ्रांसीसी विशेषज्ञों की मदद से डिंडीगुल में एक आधुनिक शस्त्रागार स्थापित किया? हैदर अली ने फ्रांसीसी विशेषज्ञों की मदद से डिंडीगुल में एक आधुनिक शस्त्रागार स्थापित किया था, इसलिए ऑप्शन बी सही है, हैदर अली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ की तरह एक लंबी जिंदगी जीने से बेहतर है कि शेर की तरह एक दिन जिया जाए, यह किसका कथन है? तो यह पावरफुल वाक्य टीपू सुल्तान ने कहा था, इसलिए ऑप्शन बी सही है, टीपू सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने कहा था कि मैं अपना सर कटवा लूँगा लेकिन अपना रहस्य नहीं बताऊंगा, यह कथन किसका है? तो यह पावरफुल कथन तेग बहादुर का है, इसलिए ऑप्शन सी सही है, तेग बहादुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1896 का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1896 का अधिवेशन इसलिए विख्यात है क्योंकि उसी टाइम पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था, जिसे वंदे मातरम कहा जाता है, उसी टाइम गाया गया था पहली बार। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास का एक छोटा सा अंश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? सर चार्ल्स मेटकाफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि उन्होंने अपने समय में प्रेस को पूर्ण स्वतंत्रता दे दी थी, इसलिए उन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी किसके खिलाफ लड़ी थी? बंगाल के नवाब मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के संयुक्त सेना अंग्रेजी कंपनी के खिलाफ लड़ी थी। लड़ाई में अंग्रेजों की जीत हुई और इसके परिणाम पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और बांग्लादेश का दीवानी और राजस्व अधिकार कंपनी के हाथों में चला गया। इसलिए ऑप्शन के अनुसार पहला ऑप्शन सही है, मीर कासिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया?
ईस्ट इंडिया कंपनी ने बॉम्बे को पुर्तगालियों से 1668 ईस्वी में प्राप्त किया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा तुरंत इसकी किलाबंदी कर दी गई। इसके बाद अंग्रेजों ने सूरत की जगह बॉम्बे को अपना मुख्यालय बनाया था, इसलिए ऑप्शन बी सही है, 1668। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बैठाया गया? तो बक्सर की लड़ाई के बाद अंग्रेजों की जीत हुई थी, उसमें उन्होंने बंगाल का नवाब मीर जाफर को बनाया था, इसलिए ऑप्शन सी सही है, मीर जाफर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना किसके काल में हुई थी? तो भारत की जनगणना अब तक 15 बार की जा चुकी है, जो पहली बार 1872 ईस्वी में ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड मेयो के अधीन पहली बार कराई गई थी, इसलिए ऑप्शन सी सही है, लॉर्ड मेयो। यहाँ यह भी याद रखिएगा कि भारत में पहली संपूर्ण जनगणना 1881 में हुई थी, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में भारतीयों द्वारा स्थापित प्रथम बैंक वह कौन सा था जिसमें सीमित देयता का प्रबंधन था? तो अवध कमर्शियल बैंक एक भारतीय बैंक था जिसकी स्थापना 1881 में फैजाबाद में हुई थी। यह जब तक विफल नहीं हुआ तब तक वह चलता रहा। यह 1958 तक संचालित रहा। यह सीमित देयता वाला एक भारतीय बैंक था जिसमें स्थानीय जरूरतों को पूरा करने के लिए ऋण दिया जाता था। यह एक छोटा बैंक था जिसका कोई शाखा भी नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा, जिसे महाअधिकार पत्र भी कहते हैं, वुड के घोषणा पत्र को कहा जाता है। सर चार्ल्स वुड ने अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार और महिलाओं की शिक्षा पर जोर देने के लिए 1854 ईस्वी में तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी को एक पत्र लिखा था, जिसे वुड का घोषणा पत्र कहा जाता है। इसमें कहा गया था कि प्राथमिक विद्यालय में मातृभाषा होनी चाहिए तथा उच्च यानी विश्वविद्यालयों की शिक्षा अंग्रेजी में देनी चाहिए। इसलिए ऑप्शन ए सही है, वुड का घोषणा पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो भारत में आधुनिक शिक्षा के जन्मदाता चार्ल्स ग्रांट को कहा जाता है, इसलिए ऑप्शन ए सही है, चार्ल्स ग्रांट। क्योंकि जिस समय भारत में मुगलों का शासन था उसमें शिक्षा संस्थाओं का पतन हो चुका था। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी के एक सिविल सेवक चार्ल्स ग्रांट के मन में यह विचार आया कि अंग्रेजी भाषा को ही एक माध्यम बना करके भारतीयों को शिक्षित किया जाए। तो अंग्रेजों ने शिक्षा को निजी हाथों में ले लिया और अंग्रेजी सिखाने के लिए स्कूलों का जाल बिछा दिया, इसलिए उसे भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1943 में भारत के पूर्वार्ध में एक भीषण अकाल हुआ था, वह किस राज्य में हुआ था?
तो 20वीं सदी के समय 1943 में बंगाल में एक भीषण अकाल हुआ था, जिसमें 30 लाख लोगों ने भूख से तड़प करके अपनी जान दे दी थी। ये द्वितीय विश्व युद्ध का समय था। माना जाता है कि अकाल का कारण अनाज के उत्पादन का घटना था, जबकि बंगाल में लगातार अनाज का निर्यात दूसरे देशों में हो रहा था। उस समय प्रोफेसर रफीकुल इस्लाम, जो कि 10 साल के थे, उन्होंने पूरा दृश्य अपनी आंखों से देखा था। उनका कहना है कि जब मैं अपने उन दिनों के बारे में सोचता हूँ तो मेरी रूह कांप जाती है, क्योंकि वह विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी आपदाओं में से एक है। उन्होंने कहा है कि मैं अपने भाई बहनों में से सबसे बड़ा था और जिंदा रहने के लिए दिहाड़ी मजदूरी करता था। मैंने अपने पिता को गांव में छोड़ दिया और भाई बहनों को कोलकाता लाया। हमारे पास बस आटा था। उस समय जहाँ भी खाना बढ़ता था हम लोग वहाँ पहुँचते थे, लेकिन पहुँचने से पहले ही खाना ख़त्म हो जाता था। उस समय का ऐसा दौर था कि लोग घास और सांप तक खा जाते थे। उस दौरान मेरी दो बहनें मर गई थी। मैं किसी तरह से बचा। जिधर नज़र घुमाता था उधर सड़कों पे इंसानी लाशें बिछी पड़ी थी। इसलिए ऑप्शन ए सही है, बंगाल। तो दोस्तों आज का 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आपने 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर सही दिया है हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर से जरूर बताएं। हमने आपसे कहा था कि इस वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछेंगे, तो क्वेश्चन है, यूरोपीय कंपनियों के आगमन में सबसे पहले कौन भारत आया था? इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है, हमारा काम आपको कैसा लगता है? अगर हमारा काम आपको अच्छा लगता हो और थोड़ा भी आपको सहायता मिलता हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हैं, फ्री में सब्सक्राइब कीजिए। हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।